जिस तरह भारत के विदेश मंत्री जो हैं एस जयशंकर, जिस तरह इन देशों को अमेरिका और यूरोप को कड़ा जवाब दे रहे हैं, करारा जवाब दे रहे हैं, उससे पता चलता है कि भारत अभी कहाँ है, भारत की स्थिति बदल चुकी है, अब भारत डरने वालों में से नहीं है। जिस तरह अमेरिका सवाल उठाता है भारत पर कि अपने अल्पसंख्यकों को देखो, किस स्थिति में है, कैसी स्थिति में रह रहे हैं, भारत को संभालो, तो उनके जवाब में एस जयशंकर कहते हैं कि आप हमारी तरफ देखने से पहले अपनी तरफ देखिए, अपने गिरेबान में झांकिए, अपने जो गन कल्चर है उसको देखो, अपनी तरफ देखो, और भी बहुत सी खामियां हैं उनको देखो, आप अपनी तरफ देखो, दूसरों की तरफ झांकने से पहले अपने गिरेबान में भी झांक लेना चाहिए। जिसके बाद यूरोप है, वो भी कई तरह के सवाल उठाता है, जैसे बहुत सी चीज़ें बोलता रहता है। तो यूरोप को भी भारत ने करारा जवाब देते हुए कहा कि अपना नज़रिया बदलो, पुराना भारत वो पुराना भारत नहीं रहा, आपकी सोच पुरानी है, इस पुरानी सोच को बदलो, हमने अपनी सोच कब की बदल दी है, अब नए नए भारत में झांक कर देखो तो आपको पता चलेगा कि भारत अब कहाँ है। इस तरह के कड़े जवाबों से अमेरिका और यूरोप को चुप कराने के बाद अब बारी आती है कतर की। अमेरिका और यूरोप के बाद कतर ही क्यों, कतर ने ही यह सवाल क्यों उठाया? देखिए, जो आ, कतर का जवाब आया था, कतर ने ऐतराज़ जताया था, वो जताया था चार जून को। कतर ने चार जून को ऐतराज़ जताया, जबकि जो नुपुर शर्मा का जो बयान था, नुपुर शर्मा ने अपने जो वाक्य में कहा था टीवी चैनल पर, वो था सत्ताईस मई को, ठीक आठ दिन बाद। ऐसा नहीं है, आज सोशल मीडिया का ज़माना है कि यह खबर पहुंचते पहुंचते आठ दिन लग गए हो। जो मोदी विरोधी हैं वो ऐसी चीज़ों को बहुत ही जल्दी वायरल करते हैं और यह खबर तो कब की उनके पास भी पहुंच गई होगी, पर उन्होंने विरोध आठ दिन बाद ही क्यों जताया? यह बहुत बड़ा सवाल है और इस सवाल के साथ ही बहुत बड़े-बड़े तथ्य भी सामने आते हैं। इस सवाल के साथ मन में बहुत सी बड़ी-बड़ी शंकाएं सामने आती हैं। अब इससे पीछे की तारीख पर एक नज़र डालते हैं। 24 अप्रैल को आईएमएफ और पाकिस्तान के बीच बात हो रही थी और पाकिस्तान का जो 8 बिलियन का कर्ज है, जो रुका हुआ कर्ज है, उसको क्लियर करने के लिए आईएमएफ मान गया था, जिसमें वह पाकिस्तान का 8 मिलियन का जो कर्ज है उसको माफ़ कर देता। भारत ने कुछ नहीं कहा, भारत नहीं चाहता था कि यह हो, आईएमएफ इनके रुके हुए कर्ज को क्लियर करने के लिए सहायता करे या पाकिस्तान की किसी भी तरह से सहायता करे, क्योंकि अगर आईएमएफ इनको पैसे दे देंगे तो इनकी आर्थिक स्थिति सुधर जाएगी, जिसके बाद बहुत से जो कांड हैं वो बढ़ जाएंगे। इसके बाद भारत ने कुछ नहीं कहा, कुछ नहीं बोला, मौन रहा। फिर 14 मई को भारत ने जो जो एक्सपोर्ट करना था गेहूँ का, उस पर बैन लगा दिया, उसको रोक दिया। जबकि एक दिन पहले ही यह बात हुई थी कि केंद्र के तीन मंत्री बाहर अलग-अलग देशों में जाएँगे और बाहर जाकर गेहूँ का निर्यात करेंगे, जो पैसे हैं उनके बारे में बात करेंगे, कितने, किस दाम में बेचना है, कितना बेचता है, बेचना है, इन सब का तय करेंगे, इन सबको तय करेंगे और निर्यात करेंगे, इसकी बात करके आएँगे, यह सब फिक्स करके आएँगे। पर एक दिन बाद ही भारत ने यह बयान बदल दिया, जिसके बाद लोगों को लगा कि भारत जन कैसे फैसले लेता है, भारत किस तरह के फैसले लेता है, अपने फैसले पर कायम नहीं रहता, एक दिन में ही यू टर्न ले लिया। बहुत से लोगों ने यह सोचा, पर भारत नहीं चाहता था कि पाकिस्तान को ये पैसा मिले, जो बेल आउट जो पैकेज है वो भारत जो पाकिस्तान को मिले, क्योंकि इससे भारत के साथ भारत की स्थिति तो पाकिस्तान की स्थिति जो है सुधर जाएगी, आर्थिक स्थिति, पर जिस, जिसका खामियाजा भारत को भुगतना पड़ेगा। जो बॉर्डर पे जो सीज फायर का उल्लंघन होता है वो बढ़ जाएगा। जम्मू कश्मीर में आतंकवाद जो आज, आज जितनी स्थिति है उससे दो तीन गुना बढ़ जाएगा। बहुत सी चीज़ें हैं जो पाकिस्तान अपनी मंसूबों को कायम करने की कोशिश करेगा, गलत चीज़ों को करने की कोशिश करेगा। तो इसलिए भारत ने कुछ नहीं कहा, पर अपना जो गेहूँ का एक्सपोर्ट है उसको रोक दिया, जिसके बाद आईएमएफ उनके सामने गिड़गिड़ाने लगा, भारत के सामने गिड़गिड़ाने लगा कि भाई बैन हटा दो, गेहूँ की ज़रूरत है। और ये गेहूँ की ज़रूरत क्यों थी? यूक्रेन और रूस के युद्ध के कारण, जो जो दुनिया में सबसे ज़्यादा गेहूँ का निर्यात करता है, गेहूँ एक्सपोर्ट करता है, वो है रूस और यूक्रेन। वहीं पर गेहूँ की सबसे ज़्यादा पैदावार होती है, पर अब वहीं पर जो युद्ध चल रहा है उससे सारी स्थिति बिगड़ गई। पर भारत ने वैसे कुछ नहीं कहा आईएमएफ से, बस ये कहा कि हमें भी भारत में गेहूँ की ज़रूरत है, क्योंकि हमारे यहाँ भी गर्मी ज़्यादा हुई है, फसल का नुकसान हुआ है, ऐसे ऐसे कारण देकर आईएमएफ से भारत ने मना कर दिया, जिसका जो असर क्या हुआ, 25 मई को आईएमएफ ने पाकिस्तान को जो बेल आउट पैकेज था वो देने से मना कर दिया, पाकिस्तान को साफ मना कर दिया। इसके बाद जो सऊदी अरब और यूए थी, यूएई थे, उन्होंने भी पाकिस्तान को कोई भी आर्थिक मदद करने से मना कर दिया कि जब तक आईएमएफ आपको पैसे नहीं देगा तब तक हम भी आपकी कोई मदद नहीं कर सकते, हम भी कोई मदद नहीं कर पाएँगे जब तक आईएमएफ आपको पैसे नहीं देंगे। अब मोदी जी की जियोपॉलिटिक्स देखिए, अमेरिका और यूरोप भारत से इसलिए नाराज़ नहीं है।
क्योंकि उन भारत की हैसियत बढ़ रही है, स्तर बढ़ रहा है, भारत की जो ताकत है वो बढ़ रही है, इसलिए नाराज़ नहीं है। वो नाराज़ हैं कि रूस और यूक्रेन का जो युद्ध चल रहा है उसमें भारत अमेरिका, यूरोप और यूक्रेन के स्टैंड में नहीं है, परंतु भारत ने रूस का साथ नहीं छोड़ा है। इस नाराज़गी में है अमेरिका और यूरोप कि भारत अभी भी रूस का साथ नहीं छोड़ रहा है। अब इतनी जो किल्लत हुई है, इतने रूस और यूक्रेन का युद्ध चल रहा है, तब भी रूस भारत को सस्ते दामों में तेल बेच रहा है और भारत उसको खरीद रहा है, इसलिए रूस का साथ भारत नहीं छोड़ छोड़ रहा। भारत में और भी आत्मनिर्भरता आ रही है, जैसे भारत ने जो फार्मेसी है, दवाइयों का उत्पादन है वो बढ़ा दिया है और इसको एक्सपोर्ट करने के लिए भी तैयार हो रहा है। भारत में जो आत्मनिर्भरता आ रही है उसका एक और स्रोत है ऊर्जा का स्रोत। भारत सिर्फ तेल पर ही निर्भर नहीं रहना चाहता, अब वो ऊर्जा के और भी ऐसे स्रोत ढूंढ रहा है जहां से ऊर्जा प्राप्त की जा सके और अपने देश के स्तर को बढ़ा रहा है। इसके अलावा जो हथियारों हथियारों का मामला आता है तो भारत ने दूसरे देशों से हथियार खरीदना भी लगभग बंद ही कर दिया है, बहुत कम कर दिया है, क्योंकि अब जो ज़रूरत है वह भारत खुद अपने देश में ही उत्पाद कर लेता है, उत्पादन कर लेता है। इस चीज़ इन चीज़ों को जो ज़रूरत पड़ती है उनको अपने देश में ही बना लेता है। तो अमेरिका और यूरोप इस स्थिति से खुश नहीं है, क्योंकि भारत अब एक समृद्ध देश है, भारत की हैसियत अब बढ़ चुकी है, इसलिए कोई भी खुलकर इस मामले में भारत के सामने बोलता नहीं है, पर उनकी नाराज़गी उनके चेहरे पर साफ दिखाई देती है। इसके अलावा जो एस जयशंकर ने हैं, उन्होंने अमेरिका को जवाब भी दिया था, जिसमें उन्होंने कहा था कि भारत जितना एक महीने में आयात करता है तेल का, उतना तो ये यूरोपीय देश आधे दिन में कर लेते हैं। इसको सुनकर ये लोग चुप बैठ गए। तो इन देशों के लिए एक और मौका आया। अभी मैं नुपुर शर्मा की बात नहीं कर रही हूँ। उसके बाद 2 जून को जो है भारत के जो प्रतिनिधि थे, भारत के जो बातचीत करने वाले प्रतिनिधि थे, वो तालिबान गए, काबुल गए। तालिबान गए, वो भी किसी बिना खाड़ी देश की मदद की, कि अमेरिका, यूरोप किसी की भी मदद नहीं ली, कतर, सऊदी अरब, किसी भी की मदद के बिना सीधे तालिबान से बात करने पहुंच गए, जो कि अमेरिका भी चाहता था। कई बार उसने दोहों में कहा था तालिबान से बात करने के लिए, पर वो नहीं कर पाया। पर भारत ने सीधे ही तालिबान से बात की और जो कि सफल भी रही। तालिबान से उसने बात की, तालिबान ने कहा कि आप अपना दूतावास यहाँ खोलिए, उसकी सुरक्षा की गारंटी हमारी होगी। सुरक्षा की गारंटी ली गई। ये कोई अचानक लिया हुआ फैसला नहीं था तालिबान जाने का, काबुल जाने का।
ये एक ऐसा ही फैसला था जो कि एक कुशल गृहिणी खाना बनाते समय लेती है, किस खाने को धीमी आंच पर पकाना है, किस खाने को तेज आंच पर पकाना है, ये उसको पहले से पता होता है और वो अपना पहले से ही तैयारी करती है इसकी। तो यही था कि नरेंद्र मोदी कोई भी फैसला अचानक से नहीं लेते, इसकी वो प्लानिंग करते हैं, पूरी प्लानिंग के साथ ही कोई फैसला लेते हैं, कोई भी बातचीत करते हैं। और वही इस केस में हुआ। दो जून को भारत के जो प्रतिनिधि थे वो काबुल गए और तीन जून, टाइमिंग देखिए, तीन जून को अमेरिका ने रिलीजियस जो है फ्रीडम पर एक रिपोर्ट जारी की जिसमें भारत की उसने जमकर आलोचना की। इसका जवाब एस जयशंकर ने बखूबी दिया कि अपने गिरेबान में झांक कर देखिए कि आपके यहाँ क्या हो रहा है, आप पहले अपने देश को देखिए फिर हमारे देश पर बोलिए। तो भारत इस टोन में किस तरह बात कर रहा है, भारत इतनी अकड़ कर बात क्यों कर रहा है, ये सब हैरान हैं। पर ये सब ये भी जानते हैं कि भारत अब समृद्ध है, भारत अब किसी के भी दबाव में आने वाला नहीं है। जिस तरह चीन का हाल किया, चीन की एक जो है हड़बड़ाहट का जो जवाब दिया था भारत ने, जिस गुर्राहट से दिया था, चीन को मज़ा चखाया था, तो इस चीज़ को देखकर ये सभी समझ गए हैं कि अभी भारत की स्थिति क्या है। अब इसकी टाइमिंग देखिए, तीन जून को अमेरिका को जवाब मिला और कतर ने चार जून को भारत से नाराज़गी जताई, उसके राजदूत को बुलाकर नाराज़गी जताई, तलब किया। तो टाइमिंग है तीन जून, चार जून। जो नरेंद्र मोदी हैं उन्होंने बहुत ही मेहनत से, उनके एक बहुत ही महत्वपूर्ण निर्णयों से, नेतृत्व से ही भारत आज इस स्थिति में पहुंचा है। खाड़ी देशों के साथ, इस्लामिक देशों के साथ अपने संबंध इन्होंने सुधारे हैं। इस्लामिक देशों में मंदिर खुलना, जम्मू कश्मीर से धारा 370 हटना, सीए लागू होना, ये सब सिर्फ मोदी सरकार ही कर सकती है। मोदी के ही राज्य में ये पॉसिबल है और वही हुआ। इस्लामिक देशों से बहुत ही संबंध सुधरे हैं भारत के। पाकिस्तान का साथ तीन चार देशों के अलावा, तीन चार इस्लामिक देशों के अलावा आज कोई नहीं दे रहा है। सिर्फ तीन चार ऐसे देश हैं जो पाकिस्तान का अपने मन से साथ दे रहे हैं, पाकिस्तान के साथ खड़े हैं। अब इसके बाद सवाल आता है कि कतर ने चलो अमेरिका के दबाव में आकर ये सब किया, पर ये जो दूसरे देश हैं, सऊदी अरब है, यूएई है, जॉर्डन है, ओमान है, ये सब कतर के साथ क्यों आ गए? कतर अमेरिका के दबाव में था, पर ये देश अमेरिका के दबाव में नहीं थे, फिर ये इसके साथ क्यों आ गए? इसका एक दूसरा बड़ा कारण है क्योंकि इन दोनों जो खाड़ी के देश हैं जो इस्लामिक देश हैं, उनमें इस्लामिक वर्ग में जो लीडरशिप है उसकी अभी होड़ चल रही है। यह लीडरशिप लंबे समय से सऊदी अरब के पास है और इसकी अभी होड़ चल रही है किसके पास ये लीडरशिप जाए। तो कतर ने इसको जो है मुद्दा बनाया, कतर ने अमेरिका के दबाव में इसका जो खुलासा किया। इसके बाद सारे देश सोचने लगे कि कहीं कतर ही ये लीडरशिप ना ले जाए, तो सभी अपना अपना पक्ष रखने लग गए, अपनी अपनी बातें करने लग गए। इसके अलावा सऊदी अरब, उसने भी यह सोचा कि कहीं कतर और बाकी देश अपना जो है योगदान ना दे दें और धर्म के मामले मामला है इसमें मैं पीछे रह जाऊं, तो इसमें इसका सोचते हुए ही सऊदी अरब भी सामने आ गया। वैसे तो ये सारे जो देश हैं भारत के सामने कुछ भी नहीं हैं, भारत के जो मित्र देश ही रहे हैं, पर इसके अलावा भी वो धर्म के मामले में और इस इन मामलों में एक साथ आकर खड़े हो गए। अभी इजिप्ट ने एक और मामला है, अभी इजिप्ट ने वर्ल्ड बैंक से 500 मिलियन डॉलर का कर्ज मांगा है। वो भी क्यों? ताकि वो भारत से गेहूं खरीद सके। यह कर्ज मांगा है ताकि वो भारत से गेहूं खरीद सके। अभी इजिप्ट में जो ये रूस और यूक्रेन का युद्ध चल रहा है, इससे बहुत भारी खपत है। वैसे तो इजिप्ट ही जो है बहुत बड़ा एक उत्पादक है गेहूं का, पर अभी इस युद्ध के कारण यहाँ पर खपत खपत चल रही है। ये अपने देश का 61 परसेंट जो गेहूं होता है उसका निर्यात करता है, उसको बेचता है, पर अभी इसके पास खुद किल्लत है और इसने कर्ज मांगा है गेहूं की आपूर्ति करने के लिए, गेहूं खरीदने के लिए भारत से। इसके बाद जो भारत में, भारत सरकार के सामने विकल्प क्या रह जाता, जो नुपुर शर्मा ने कहा उसको सही मान लेती, पर अगर ऐसा वो करते तो जो उन्होंने विकल्प बनाए हैं, जो तैयारियां उन्होंने विकास के लिए शुरू की हैं, वो सब धरी की धरी रह जाती। जिसमें एक आता है चीन का वन बेल्ट वन रोड के जवाब में जो एक शॉर्टेस्ट ट्रेड जो रूट उन्होंने तैयार किया है, ये रूट धरा रह जाता। ये रूट गुजरेगा Saudi, UAE, Jordan, Israel, Oman, Cyprus और ग्रीस से। इन देशों से होकर ये रूट गुजरेगा। ये जो योजना थी वो धरी की धरी रह जाती, पर ऐसा नहीं है, भारत ने इसका जवाब नहीं दिया, पर इसकी तैयारी शुरू कर दी है। जैसे कि जितना जो रूस की सबसे बड़ी तेल कंपनी है जिसका नाम है रोसनेफ्ट, जो तेल कंपनी है रूस की, उससे भारत ने जो है तेल खरीदने का, जो भारत जितना तेल खरीदती थी उतना उससे दुगना कर दिया है। और यह 6 जून को उन्होंने आदेश जारी भी कर दिया है भारत सरकार ने कि अब दुगना तेल जो है रूस से खरीदा जाएगा। छः जून को ये बताया, पर इसमें जो कटौती की जाएगी वो कहाँ से की जाएगी? वो की जाएगी इन खाड़ी देशों से। इन खाड़ी देशों को सबक सिखाने के लिए इनसे भारत ने कुछ नहीं कहा, पर इसका खामियाजा उन्हें भुगतना पड़ेगा। और ये जो तेल की कटौती की जाएगी वो इन खाड़ी देशों से की जाएगी। इन खाड़ी देशों से काट कर ही रूस से जो तेल है वो खरीदा जाएगा। भारत और रूस से जो तेल खरीदता है वो अब जितना भी खरीदता है उससे दुगना खरीदेगा। तो भारत सरकार के बारे में कुछ भी गलत बोलना, सही बोलना, भारत देश को मोदी जी जिस राह पर ले जा रहे हैं वो बहुत अच्छी बात है। पर जो इस जो नुपुर शर्मा केस है इसमें एक बड़ा योगदान दिया, योगदान कहें या जो जो बड़ी आग लगाई, चिंगारी में जो घी डालने का काम किया वो किया विरोधी टीम ने। वो कैसे? इन्होंने दिन पर दिन इस चीज़ को वायरल किया, लोगों को उकसाया इस पर जवाब मांगने के लिए, इस मुद्दे को उकसाया, इस मुद्दे को भड़काया और इसमें यह विरोधी टीम जो है वो अपनी जीत समझ रही है कि मोदी सरकार कमज़ोर होगी तो हम जो है मजबूत होंगे, पर ऐसा नहीं है, ये इनकी आधी जीत है, पूरी जीत कभी मोदी सरकार होने ही नहीं देगी, क्योंकि मोदी सरकार की हार तो भारत की हार, भारत के विकास की हार। तो इसलिए मोदी जी की जो स्ट्रेटजीज़ हैं उनमें ये बहुत महत्वपूर्ण है कि वो धीरे-धीरे काम करते हैं, एक तरफा काम नहीं करते और एकदम से काम नहीं करते, बड़े सोच समझ के साथ वो काम करते हैं। इसके बाद बात करूँगी कि जो लोग मोदी जी के हिंदुत्व पर सवाल उठाते हैं, उनके सनातन हो, सनातनी होने पर सवाल उठाते हैं, वो किस आधार पर सवाल उठाते हैं? वो उनकी राजनीति पर, उनकी रणनीति पर, उनके बाकी जो गतिविधियाँ हैं उन पर सवाल उठा सकते हैं, पर उनके सनातनी होने पर सवाल नहीं उठा सकते। मोदी कल भी हिंदू थे, आज भी हैं और हमेशा हिंदू रहेंगे। उन्होंने सनातन धर्म के लिए जो किया है वो पिछले सत्तर तो क्या कई सौ सालों में किसी भी राजनेता ने नहीं किया है। जो उन्होंने सनातन धर्म के लिए किया है, जो इतने सालों से मुद्दे चल रहे थे, उनको जिस तरह से उन्होंने संभाला है, संवारा है, वो पिछले सत्तर सालों में किसी ने भी नहीं किया था। अब कोई भी मुद्दा देख लीजिए, जैसे कि बाबरी मस्जिद का देख लीजिए, राम मंदिर का, इसके बाद ज्ञानवापी का देख लीजिए, मथुरा का देख लीजिए, उन सभी में मोदी जी का एक महत्वपूर्ण योगदान रहा है और हमेशा ही सनातन धर्म के लिए उनका योगदान रहेगा।
क्योंकि वो खुद एक सनातनी हैं और सनातन धर्म की समझ रखते हैं। तो इसलिए मैं फिर कहूँगी कि उनकी राजनीति पर आप सवाल उठा सकते हैं, पर उनके धर्म पर सवाल उठाना गलत है। इन्हीं तथ्यों से जो है इसकी जानकारी मिलती है। अपने विचार पर मैंने पुनर्विचार किया है, जो तथ्य सामने आए हैं, जो आपको रखा है, आप भी विचार कीजिए। आज के अंक में बस इतना ही, फिर मुलाकात होगी एक नई वीडियो नए विषय के साथ। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए और देखते रहिए think tank.